है फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel S N K pathshala पर। फ्रेंड्स, आज हम Spoken English series का Part-2 डिस्कस करने वाले हैं और इस पार्ट में मैं आपको Should एक Modal verb है उससे बनने वाले 25 Sentences को कराऊंगा और बताऊंगा कि कैसे आप इससे और 500 Sentences या फिर उससे भी ज़्यादा फॉर्म कर सकते हैं खुद से। तो फ्रेंड्स, इस पार्ट को मैं जो भी sentence मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ वो आप डे टू डे लाइफ में फेस करते हैं। या तो आप हो सकता है इसे हिंदी में बोलते हो या फिर बहुत लोगों के मुँह से आप इसे हिंद इंग्लिश में सुनते हो और आपका ही मन करता हो इसे इंग्लिश में बोलने के लिए। तो don't worry friends, आज आप वो ज़रूर सीख जाएंगे। चलते हैं आगे और देखते हैं कैसे Should का इस्तेमाल किया जाता है Spoken English में और इसको हम समझते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको पहले समझा दूं कि Should जो है एक Modal verb है। ये हमेशा सब्जेक्ट के बाद जब आता है और उसके बाद वर्ब वन का फॉर्म में लिखा जाता है मेन वर्ब, जैसे एक्शन वर्ब जिसको हम कहते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं आपको समझाता हूँ। अब आपको क्या करना है, याद रखना है कि जब कोई बात ऐसा हो जिसमें आपको कुछ करने को कह, मतलब कुछ करना चाहिए, ऐसा वाला sentence आए, जैसे मुझे पढ़ाना चाहिए, तुम्हें पढ़ना चाहिए, तुम्हें सोना चाहिए, चाहिए, ऐसे sentence मिले तो आपको क्या करना है, तो आपको कुछ नहीं करना। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट खोजना है। सब्जेक्ट क्या होता है, जैसे आपको पढ़ना चाहिए, यहाँ आपको पढ़ना चाहिए में देखिए आपको जो लिखा हुआ है यही तो हमारा क्या है, यही हमारा सब्जेक्ट है। उस तरह से यहाँ आप, आपको की जगह तुम्हें, उसे, हमें पढ़ना चाहिए, यहाँ कुछ भी कर सकते हैं और आप इससे नए नए sentence बना सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सब्जेक्ट खोजना है। और सबसे बढ़िया बात यह है फ्रेंड्स कि इसके बाद आपको केवल Should का यूज़ करना है। Should का यूज़ करिए और उसके बाद आपको क्या करना है कि याद रखना है कि वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है, रूट फॉर्म, उसको यूज़ करना है। ऐसे माने गो वेंट गोन, जैसे हम पढ़ते हैं इसका वर्ब के अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, पांच फॉर्म्स भी जानते हैं हम लोग, मेन तीन फॉर्म्स होते हैं। तो गो फॉर्म जो है वो वर्ब का रूट फॉर्म है और उसका ही यूज़ करना है हमें, यानी हमें वर्ब वन का यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत ही आसान है सबसे पहले बात, और अगर आप बेसिक लेवल पर हैं तो ये तो आपको आपके लिए बहुत ही मतलब उपयोगी है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं और इन ट्वेंटी फाइव Sentences को हम लोग लर्न करते हैं जो हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला sentence जो हमारा है वो है आपको पढ़ना चाहिए, you should read. अब यहाँ आ जाए तुम्हें पढ़ना चाहिए, इसका भी इंग्लिश होगा you should read, और हमें पढ़ना चाहिए we should read. ऐसे आप इसको और नए नए sentence फॉर्म करिए घर में बैठे बैठे और उसको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और आप देखिए कि आपके डेली लाइफ में ये सारे वर्ड्स और Sentences अपने आप आपके मुंह से निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरा है मुझे कड़ी मेहनत करनी चाहिए। कड़ी मेहनत करने को कहते हैं वर्क हार्ड। तो I should work hard, मुझे के लिए मैंने लगा दिया आई, उसके बाद मैंने बताया Should लगाइए, उसके बाद work hard, I should work hard. अगला है इसके बाद बच्चों को यहाँ आना चाहिए, the children should come here. अब अगर मैं बोलूँ कि बच्चों को यहाँ नहीं आना चाहिए तो इसमें कुछ करना नहीं है, the children should not खाली कर देना है, should not come here यानी शुडंट कम here. तीन हो गए हमारे पास। हम हमें हर सुबह व्यायाम करनी चाहिए। ये हम हमेशा ही सबके बड़े के मुंह से या फिर अच्छे लोग जो होते हैं हमें समझाते हैं कि हमें आपको फिट रहने के लिए सुबह सुबह एक्सरसाइज करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए। तो उसके लिए ये चाहिए वाला जब sentence आता है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं Should का। हमें क्या करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए। तो we should exercise, we should exercise. आप यहाँ एक्सरसाइज की जगह वर्कआउट भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही है।
Every morning, we should exercise every morning. हमें हमेशा सच बोलना चाहिए फ्रेंड्स, ये भी हम हमेशा ही सबके मुंह से सुनते रहते हैं कि लोग हमें सलाह देते हैं कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो झूठ नहीं बोलना चाहिए होगा तो उसके लिए भी इस हम Should का यूज़ करके बना सकते हैं। तो फिलहाल तो हमारे सामने है हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। We should always speak the truth, we should always speak the truth. मुझे पता है कि मुझे अब सोना चाहिए, मैं जानता, इसका मतलब है कि मैं जानता हूँ कि मुझे अब सो जाना चाहिए। तो I know I should be sleeping now, I should be sleeping now, मुझे अब सो जाना चाहिए। याद रखिए फ्रेंड्स, मुझे नहीं पता था, या देखिए यहाँ Should भी लगा है यहाँ पर, इसलिए इसका फॉर्म चेंज हो रहा है और ये कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी को दर्शा रहा है। मुझे नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना चाहिए, मुझे नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना चाहिए। I had no idea where I should go, I had no idea where I should go. हमें शाम कैसे बितानी चाहिए, माने किस तरह से, बताइए। किसी से हम लोग पूछते हैं, सलाह करते हैं कि आज हम लोग क्या करें शाम में, तो वहाँ how should we spend the evening, how should we spend the evening. इसको आप आसानी से याद कर सकते हैं और इसका यूज़ भी कर सकते हैं। अगला sentence है, मुझे कितने शब्द लिखने चाहिए। हम पूछते हैं ना जब हमें कुछ लिखना होता है तो कितने शब्दों में हम उसे लिख सकते हैं। तो यहाँ जान लीजिए इसके लिए है how many words should I write, how many words, ये क्वेश्चन वाला वर्ड है इसलिए how many, कितने के लिए how many, how many words should I write, मुझे कितने शब्द लिखने चाहिए। अगला है, दोस्तों को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, दोस्तों को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए जो दोस्त हैं उन लोगों को, तो यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ सब्जेक्ट क्या है, खुद फ्रेंड्स ही है। Friends should help one another, एक दूसरे के लिए होता है वन अनदर या ईच अदर, तो वन अनदर हमने यूज़ किया। आगे चलते हैं, अब यहाँ हमारा इलेवन नंबर sentence जो है वो है हर किसी का एक उद्देश्य होना चाहिए। यह भी sentence हम सुनते रहते हैं अपने डे टू डे लाइफ में कि हर आदमी को अपना एक उद्देश्य रखना चाहिए या उसका एक उद्देश्य होना चाहिए इस लाइफ में। तो everybody should have a purpose, everybody should have a purpose. अगला है आपको, आपको दखल नहीं देना चाहिए, you should not have interfered, you shouldn't have, इसको बोल सकते हैं आप, दोनों को जब एक साथ बोलिएगा तो शुडंट हैव, मोस्टली अभी कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में ही बोला जाता है, तो यू शुडंट हैव इंटरफेयर्ड। अगला है हमें खुद को साफ रखना चाहिए, क्लीन रखना चाहिए, तो we should keep our self, our selves clean, we should keep our selves clean. अगला है हमें बहुत सावधान रहना चाहिए, we should be very careful, we should be very careful. और अगर रहता है हमें सावधान रहना चाहिए तो वी शुड बी केयरफुल। अगला है आपको माफ़ी मांगनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। कोई गलती करता है तो हाँ बोलते हैं, हम लोग उसको सलाह देते हैं कि आपको माफ़ी मांगनी चाहिए, तो you should apologise, you should apologise. अगला है मुझे बहुत ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। जाहिर सा बात है कोई ज़्यादा अल्कोहलिक है तो बता रहा है कि मुझे बहुत ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए क्योंकि मैं जब ज़्यादा पी लेता हूँ तो मेरे कुछ गलत कर देता हूँ। सो that यहाँ पर खुद बोल रहा है कि I shouldn't drink too much. अगर हाँ बोल कोई और बोले, इससे मुझे की जगह तो लगा दिया जाए कि तुम्हें बहुत ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए तो यू शुडंट ड्रिंक कर देंगे।
और हो जाएगा। आगे देखते हैं, मुझे दौड़ना चाहिए, I should run. जाहिर सी बात है जब हम कोई मोटा हो जाता है तो हम उसको क्या कहते हैं कि तुम्हें दौड़ना चाहिए, सुबह सुबह उठ करके तुम्हें दौड़ना चाहिए, तुम्हारी वेट, बॉडी वेट जो है वो कम होगी। तो उसके लिए तुम कोई, कोई ये भी बोल सकता है कि मुझे दौड़ना चाहिए कि मैं ठीक रह सकूँ या मैं फिट रह सकूँ, तो I should run. Deepika को एक बॉडीगार्ड रखनी चाहिए, Deepika should hire a bodyguard. अब क्या दीपिका, आप यहाँ फिल्म एक्ट्रेस को मत समझिए, मैंने एक जस्ट एक नेम लिया है। तो अगर कोई भी है जिसको लगता है कि उसको किसी से भय है और उसके पास पैसे हैं तो जाहिर सी बात है किसी को भी हायर कर सकता है। तो दीपिका को एक बॉडीगार्ड रखनी चाहिए क्योंकि बॉडीगार्ड उसकी, उसको गार्ड करेगा। Deepika should hire a bodyguard. Cold का वजह से बहुत प्रॉब्लम हो रही है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। यहाँ है अगला sentence हमारा, जब आप किसी सार्वजनिक स्थान पर हो तो आपको धूम्रपान नहीं करना चाहिए। इसे हम शॉर्ट में भी कहते हैं कि खुले में या फिर जहाँ पब्लिक प्लेस में धूम्रपान नहीं करनी चाहिए। सिंपली हम अभी के टाइम में यही कहते हैं, लेकिन इसका इंग्लिश होगा सही से, you shouldn't smoke when you are in a public place. You shouldn't smoke when you are in a public place. अगला sentence है, उसे चार बजे तक यहाँ होना चाहिए। अब किसी को हम किसी को सोचते हैं कि वो इतना बजे तक यहाँ आ जाएगा, सपोज आप क्लास में जाने वाले हैं तो क्लास में सर क्या जाएगा, सब बच्चों को चार बजे तक यहाँ होना चाहिए। तो उस तरह से उसे चार बजे तक यहाँ होना चाहिए। तो सी यहाँ मैंने उसे रखा है, आप उसे ही लड़का को मानते हैं तो वहाँ ही लगाइएगा, उन्हें लिख दीजिएगा तो दे हो जाएगा। तो she should be here by four, she should be here by four. आपको लापरवाही से कार नहीं चलानी चाहिए, ये तो हमने बहुत ज़्यादा सुना है। कार क्या बाइक भी हो सकता है, यहाँ पर बच्चों के लिए ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि बच्चे बहुत लापरवाह रहते हैं, उनको उतना केयर नहीं रहता है, केयरलेस रहते हैं और बाइक बहुत ही स्पीड चलाते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि सब लोग सलाह देते हैं कि तुम्हें इतनी तेज़ बाइक नहीं चलानी चाहिए। उस तरह से यहाँ पर है, आपको लापरवाही से कार नहीं चलानी चाहिए, you shouldn't drive the car recklessly. अगला है, उसे मेरे साथ अंग्रेजी बोलनी चाहिए। अब हम जब बोलते हैं कि किसी को मेरे साथ प्रैक्टिस करना है तो हम बोलते हैं, जाहिर सी बात है कि चलो मेरे साथ तुम आओ, हम दोनों मिल करके इंग्लिश प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो उस, उसके लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं इसका। So she should speak English with me. अब जाहिर सी बात है किसी के साथ बोलेंगे तभी तो हमारा इंग्लिश स्पोकन डेवलप होगा, and then we will learn how to speak with others, okay, in a public place and and wherever we want. So आगे वाला sentence है, हमें अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए। We should respect our elders, we should respect our elders. और सेकेंड लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने है sentence, आपको मुस्कुराते रहना चाहिए। हमेशा ही हम लोग बोलते हैं जब किसी के मुंह पर हमें स्माइलिंग, हंसी अच्छी लगती है तो हम बोलते हैं आप खुश रहा करो, है ना, अच्छा लग, अच्छा लगता है, तो आपको मुस्कुराते रहना चाहिए। You should keep smiling, you should keep smiling. हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए। We should serve our country, we should serve our country. हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए। हम हमेशा इस सारे Sentences को फ्रेंड अपने डे टू डे लाइफ में सुनते ही रहते हैं और मैं आशा करता हूँ कि अब आप समझ चुके होंगे कैसे सब्जेक्ट प्लस should और प्लस आप वर्ब वन का यूज़ करके इन सारे Sentences को बना सकते हैं। I hope आप इसको समझ चुके होंगे और अब हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो में। टिल then take care, अपना ख्याल रखें। और ये Spoken English series को मैं धीरे धीरे करके आगे लाता रहूँगा और मैं सोच रहा हूँ कि मैं जल्द ही ग्रामर का सीरीज स्टार्ट करूँ जिसमें मैं बहुत ही ईजी वे में ग्रामर सिखाना स्टार्ट करूँगा फ्रेंड्स आप लोगों को, और एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। अब बहुत ऐसा नहीं कि बहुत मतलब पूरा ब्रॉड टॉपिक को मैं चूज़ करूँगा, मैं ऐसा टॉपिक चूज़ करूँगा कि मतलब हर बच्चे को, छोटे से छोटे बच्चे जिसको दिमाग में उतना नॉलेज ना हो वो भी इसको कर सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then take care, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।